हेलो बच्चो आप लोग कैसे हैं उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे सोच्थ होंगे बच्चो हम आप लोगों को पढ़ाने ते क्लास टेंद की ट्रिगनोमेट्य अंस्याटी से जिसमें बच्चो हम एक्सरसाइज 8.1 टोटल खातम कर दिया जो आप मेरे प्लेलिश्ट में जाकर ले सकते हैं बच्चो हम इस एक्सरसाइज में करेंगे 8.2 कोशन नमबर टू का फोर्थ पार्ट कैसे होगा हम अब देखेंगे क्या है हमारा चुवो जिदी कारेक्ट आप्शन जाश्टिफायर च्वाइस चार आप्शन दिया है बताना है चारों में इसको जाश्ट सही होगा यह हमारा कंडिशन इसको सॉल्व करते हैं इसी स्याज़ाएगा हमारा कोश जाश्ट सही होगा चलिए सॉल्व करते हैं सोल्यूशन क्या है 2 into 1030 डिगरी का मैली क्या होता है 1 by रोट 3 अपान में 1 minus 10 square 30 डिगरी है तो 10 30 डिगरी का मैली होता है 1 by रोट 3 इसका square लगा देगे तो 2 into 1 2 अपान रोट 3 यह हो जाएगा 1 minus 1 का square 1 रोट 3 का square 3 तो हो जाएगा 2 अपान रोट 3 तो 3 बन्जा 3 minus 1 अपान में 3 ठीक है तो क्या हो जाएगा 2 अपान रोट 3 अपान में 3 minus 1 2 यह हो जाएगा 3 अब हम जानते हैं कि ओपर उपर का गुड़ा होता है और नीचे नीचे का गुड़ा होता है तो कैसे हो जाएगा 2 into 3 क्या जाएगा 6 अपान 2 into रोट 3 2 into रोट 3 हो जाएगा क्यों जाएगा 2 बन्जा 2 तो 3 जा 6 क्या आगा हमारा 3 अपान रोट 3 अब हम 3 को क्या लिख सकते हैं रोट 3 into रोट 3 लिख सकते हैं 3 को आली सकते हैं यह रोट 3 है रोट 3 से रोट 3 कड जाएगा तो हमारा क्या बच्चा सिर्फ रोट 3 बच्चा हुआ है यह आंसर होगा अब देख लिजे किसका आंसर होगा है कौस 60 डिघर के लिख क्या होता है कि यह रोट 3 वाइटू लेकिन रोट 3 है यह होगा हमारा आप से मिसीव साहिए केक है बच्चो तो हमें करते हैं आप कोछा समय जाया होगा आप अच्छे करिएगा धर निवार दिश्चो